Welcome back to my YouTube channel paper hacker. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे आपका अगला क्वेश्चन जो कि आपका Botany का है, ठीक है। Botany का आपका क्वेश्चन नंबर थर्ड है, ठीक है। इसको हम जानेंगे कि ये क्वेश्चन आपका क्या पूछ रहा है। क्वेश्चन नंबर थर्ड है, ठीक है। किसका हम बात कर रहे हैं, हम पढ़ रहे हैं Botany, ठीक है। और आपका क्या है, Bsc जो है 2nd semester जो है यहाँ पर रहने वाला है। तो अब तक हमने Botany में जितने आपके लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन है और यानी कि एक यूनिट आपका कंप्लीट हो चुका है, उसमें लॉन्ग आंसर, शॉर्ट आंसर और वेरी शॉर्ट आंसर क्वेश्चन वहाँ पर आपके सभी डिस्कस हो गए। ये आपका सेकंड यूनिट है जिसका आपका थर्ड क्वेश्चन है, ठीक है। सेकंड यूनिट का आपका थर्ड क्वेश्चन है जो कि आपका लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन है। कौन सा आपका लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन है, ठीक है। तो इसको पढ़ते हैं, इसमें क्या लिखा है इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे, जानेंगे, ठीक है। कह रहा है कि Rhynia, ठीक है, अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को क्या कर देना, सब्सक्राइब कर देना है, ठीक है, तभी आपको पढ़ना है। कह रहा है Rhynia के वृद्धि तथा जनन भागों की बाह्य तथा आंतरिक संरचना का संक्षिप्त वर्णन कीजिए। किसका? इसमें जो आपका वृद्धि जनन होता है वो क्या होता है और जनन, ठीक है, वृद्धि जनन, यहाँ पे लिखा वृद्धि जनन तथा Rhynia के वृद्धि तथा जनन भागों की बाह्य तथा आंतरिक संरचना का संक्षिप्त वर्णन कीजिए, ठीक है, सही लिखा। यानी कि इसमें जो आपका वृद्धि जनन होता है, ठीक है, क्या होता है, वृद्धि जनन और उसके जनन भागों की बाह्य तथा आंतरिक संरचना, उसके जो आप उसके जो रिप्रोडक्टिव पार्ट होते हैं, क्या होते हैं, रिप्रोडक्टिव पार्ट होते हैं, वो उनकी आंतरिक और बाह्य संरचना क्या होती है ये आपने जो है बताना है, ठीक है। कह रहे describe the external and internal structure of vegetative and reproductive parts of Rhynia, ठीक है। Rhynia के आंतरिक और बाह्य वृद्धि जननों का, वृद्धि जनन भागों की जो है संरचना बतानी है, ठीक है। बिल्कुल सही कह रहा है, यहाँ जनन नहीं होगा, वृद्धि तथा जनन भागों की, ठीक है, <clears throat> वेजिटेटिव एंड रिप्रोडक्टिव पार्ट्स, ठीक है, किसके, Rhynia के। या आपसे कुछ इस तरह से पूछ सकता है कि कह रहा कि Rhynia के जीवन चक्र का वर्णन कीजिए। Rhynia का जो लाइफ साइकिल है उसको पूरा विस्तार से जो है आपको बताना है। चलिए तो बात करते हैं कि Rhynia का जो आपका जीवन चक्र क्या है या उसके वृद्धि जनन भागों का जो है आंतरिक और बाह्य संरचना क्या है। हम बात करते हैं कि जो आपका Rhynia है वो क्या है, आपका एक टेरिडोफाइट पौधा है। कैसा है, टेरिडोफाइट पौधा है। टेरिडोफाइट वो पौधे होते हैं जिनमें जो कि आपके ब्रायोफाइट से कुछ अलग होते हैं, उनसे थोड़े कुछ बड़े होते हैं। जैसे कि इनमें आपका जो है जड़ तना पत्ती तीनों अलग अलग विभाजित रहते हैं, ठीक है। जड़ तना पत्ती तीनों आपके अलग अलग विभाजित रहते हैं। इन पे आपका बीज और फल जो है नहीं पाया जाता, फूल और बीज जो है इन पे नहीं लगता है, ठीक है।
तो राइनिया की बात करें, कह रहे हैं राइनिया एक फॉजिल टेरिडोफाइट है। क्या है आपका एक फॉजिल, मतलब एक जीवाश्म है, ये आप पौधा नहीं है आपका, पहले कभी हुआ करता था लेकिन अब नहीं है। अब इसके कुछ कुछ इसके जो है अवशेष ही मिले हैं, इसलिए क्या है एक ये फॉजिल जो है टेरिडोफाइट है, जिसे राइनिक चर्ट अबरडीन शायरे स्कॉटलैंड की डिवोनियन रॉक से किसने किडसॉन तथा लैंग ने 1913 में डिस्कवर किया था। किसने डिस्कवर किया था? किड स्टोन तथा लैंग ने 1913 में जो है डिस्कवर किया था। किसको? राइनिया को, ठीक है, याद रहेगा, किडस्टोन और लैंग 1913। कहाँ से? स्कॉटलैंड की, ठीक है, किससे? स्कॉटलैंड की कुछ रॉक थी जो कि क्या थी? डेवोनियन रॉक्स, ठीक है, इन चट्टानों से जो इसको डिस्कवर किया गया था। राइनिया की स्पीसीज नोन है, ठीक है, कुछ राइनिया की स्पीसीज जो आपकी नोन है या ज्ञात है वो क्या है? राइनिया मेजर तथा दूसरा हो जाएगा राइनिया आपका स्वानी, स्वानी वोगैनी, ठीक है, राइनिया स्वानी वोगैनी, ठीक है। तो ये दो स्पीसीज जो है राइनिया की कैसी है आपकी ज्ञात है। राइनिया का मुख्य पौधा क्रेट एक्सियल स्टेम, ठीक है, क्या होता है? क्रेट एक्सियल एरियल, एरियल मतलब होता है हवा में, ठीक है, किसमें? आपका हवा में, ठीक है। स्टेम मतलब तना, ठीक है, और क्रेट मतलब क्या होता है आपका खड़ा, ठीक है, तो मतलब हवा में एक खड़ा तना, ठीक है, कुछ इस तरह से अगर आपका पौधा हवा में खड़ा एक सीधा तना हो तो उसी तरह का है। कह रहा मुख्य पौधा कैसा होता है? क्रेट एरियल स्टेम, ठीक है, ऐसा तना जो आपका हवा में खड़ा रहता है था, ठीक है, कुछ इस तरह का जो है था, जो अंडरग्राउंड द्विशाखित राइजोम से विकसित होता था। किससे? अंडरग्राउंड यानी कि जमीन के नीचे इसमें द्विशाखित कुछ इस तरह के जो है राइजोम इसमें पाए जाते थे, ठीक है, जहां से ये जो है आपका विकसित हुआ करता था। कह रहा है राइनिया मेजर में क्रेट ब्रांचेस की हाइट 50 सेंटीमीटर कितनी हुआ करती थी? जो आपका राइनिया मेजर था वो कैसा था? क्राट क्रेट इरेक्ट, इरेक्ट मतलब जो आपकी शाखाएं खड़ी हुआ करती थी उनकी हाइट कितनी होती थी? 50 सेंटीमीटर। तथा जो तथा दूसरा कह रहा कि जो आपका रानिया, रानिया वगाने या वगानी है में 20 सेंटीमीटर की थी, ठीक है, एक में कितनी की थी? 50 सेंटीमीटर की शाखाएं खड़ी थी, दूसरे में कितनी थी आपकी 20 सेंटीमीटर की शाखाएं थी। कह रहा रूट के स्थान पर राइजॉइड होते थे, जड़े ना होकर इनमें क्या होता था? राइजॉइड हुआ करते थे, ठीक है, कुछ इस तरह की संरचना है, बहुत पतली पतली, ठीक है।
जो राइजोम पर फ्रूट, राइजोम पर टफ, ठीक है, गुच्छों में पाए जाते थे। किस पर? जो आपके राइजोम होते हैं उन पर कुछ इस तरह से जो है ये गुच्छों में पाए जाते थे, ठीक है, आपके राइजॉइड्स, ठीक है, राइजॉइड्स क्या होते हैं? राइजोम से भी छोटे होते हैं और उन्हीं पर गुच्छों के रूप में ये पाए जाते थे, ठीक है। कह रहा है एरियल स्टीम डाइकोनो डायक्टोनोमसली ब्रांच्ड द्विशाखित, कैसी? डिक्टोनोमटली ब्रांच मतलब क्या होता है? डिक्टो डाइकोट डाइकॉट मॉसली ब्रांच, मतलब इसमें क्या होता है, कुछ इस तरह की शाखाएं होती है, ठीक है, इसमें द्विशाखित ब्रांचें जो है आपको इसमें देखने को मिल जाती हैं, ठीक है। किंतु लीफलेस होता है, इनमें पत्तियां नहीं होती हैं। कुछ एरियल ब्रांचेस होती हैं, कैसी होती हैं? कुछ आपकी वायवीय यानी कि हवा में घूमी हुई आपकी ब्रांचें होती हैं, ठीक है। कुछ आपकी ब्रांचें कुछ इस तरह की होंगी, ठीक है, इस तरह की। तो ये कैसी होती है? कुछ आपकी एरियल होती है और कुछ कैसी होती है आपकी <clears throat> aerial steam, और कुछ आपकी एरियल ब्रांच पर क्या लगा होता है आपका टर्मिनल स्पोरेंजिया। क्या? टर्मिनल स्पोरेंजिया पाई जाती थी। कहाँ पाई जाती थी ये आपकी एरियल ब्रांचेस पर, ठीक है, टर्मिनल स्पोरेंजिया जो है आपकी पाई जाती थी। इसी स्पोरेंजिया में आपके स्पोर्स पाए जाते हैं। क्या पाए जाते हैं? स्पोर्स, ठीक है। <clears throat> Rhynia की स्मॉलर स्पीसीज में आपका एडवे-, एडवेंटिशियस ब्रांचेस होती थी। जो आपकी Rhynia की स्मॉलर स्पीसीज यानी कि छोटी जाती थी उसमें क्या होता था? एडवेंटिशन ब्रांचेस होती थी। कैसी होती थी? एडवेंटिशन नाम की ब्रांचेस जो है पाई जाती थी। अब कह रहा है Rhynia के पत्ते की आंतरिक संरचना, इसका जो पत्ता है उसकी इंटरनल स्ट्रक्चर क्या है, ठीक है, क्या है उसका इंटरनल स्ट्रक्चर क्या है Rhynia के पत्ते का इंटरनल स्ट्रक्चर, ठीक है। इसमें क्या कह रहा है? कह रहा है Rhynia के एरियल स्टीम, ठीक है, एरियल स्टीम यानी कि बेतने जो आपके कैसे हो, खड़े हो, ठीक है, कि बेतने जो आपके खड़े हो, ठीक है, या हवा में हो, ठीक है, कैसे? हवा वाले तने। राइजोम की आंतरिक संरचना एक समान होती है, ठीक है, यानी कि वो तने जो आपके वायु में खड़े होते थे, ठीक है, और जो आपका राइजोम हुआ करता था, यानी कि इन दोनों की संरचना कैसी हुआ करती थी? एक समान जो है हुआ करती थी। स्टेम के टीएस में निम्न लेयर्स होती थी, जो आपका ट्रांसवर्स सेक्शन होता है उसमें आपकी निम्न प्रकार की लेयर्स जो है होती थी, वो कौन कौन सी हैं?
पहला हुआ करता था आपका एपिडर्मिस। क्या? एपिडर्मिस या बाह्य संरचना। यह एक सिंगल लेयर्ड होती थी। कैसी होती थी? सिंगल लेयर्ड, यानी कि एक ही परत हुआ करती थी। एपिडर्मिस के आउटर साइड पर, यानी कि बाहरी सिरे पर क्या होता था? क्यूटिकल्स की थिक लेयर होती थी। बाहरी साइड पर क्या होता था? इस पर एक क्यूटिकल की थिक मोटी सी जो है परत लगी रहती थी। कह रहा एरियल स्टीम के एपिडर्मिस में जगह जगह, यानी कि कहीं कहीं पर स्टोमेटा पाए जाते थे। स्टोमेटा इनसे ही आपका क्या होता था? रेस्पिरेशन हुआ करता था, ठीक है, बाष्पोत्सर्जन या या आपका जो है फोटोसिंथेसिस की क्रिया जो है यहाँ पर हुआ करती थी। कॉर्टेक्स की अगर हम बात करें, क्या कॉर्टेक्स क्या होता है? कह रहे हैं यह आउटर तथा इनर लेयर में, में डिवाइडेड हो था। क्या था? आउटर और इनर, ठीक है, बाहर वाली और अंदर वाली लेयर में जो है इस तरह से कुछ डिवाइडेड था आपका कॉर्टेक्स, ठीक है। आउटर कॉर्टेक्स के सेल्स पॉलीगोनल तथा कैसे हुआ करते थे? पैरेन्काइमेटस होते थे। जो आपकी बाहर वाली सेल हुआ करती थी उसके जो कॉर्टेक्स हुआ करते थे, आउटर कॉर्टेक्स के जो सेल हुआ करते थे वो आपके पॉलीगोनल तथा पैरेन्काइमेटस होते थे, ठीक है। पैरेन्काइमेटस यानी कि इनमें इस तरह के टिश्यूज पाए जाते थे। आउटर कॉर्टेक्स के सेल्स एक से चार लेयर्ड, कितने? जो आपका बाहरी कॉर्टेक्स हुआ करता था उसके सेल कितने हुआ करते थे? उसके सेलों में जो है एक से चार जो है आपको परतें देखने को मिलती थी तथा कॉम्पैक्ट थे। कैसे थे? कॉम्पैक्ट थे, ठीक है, डिस्क लाइक स्ट्रक्चर थे। कह रहा है सेल में इंटरसेलुलर, क्या सेल में इंटरसेलुलर स्पेस नहीं होते थे, यानी कि उनमें भीतर जो है खाली स्थान नहीं पाया जाता था। कह रहा है इनर कॉर्टेक्स के सेल में, आप क्या बात कर रहे हैं? कह रहा है इनर यानी कि अंदर वाले कॉर्टेक्स के सेल में लार्ज अंतरकोशिकीय स्थान पाए जाते थे, यानी कि जो बाहर वा, अंदर वाली आपकी सेल हुआ करती थी कॉर्टेक्स की, उसमें जो आपका अंतर अंतरकोशीय स्थान पाया जाता था वो आपका ज्यादा हुआ करता था, ठीक है। कह रहा है सेल सेल्स राउंडेड तथा पैरेन्काइमेटस होते थे। सेल आपके कैसे होते थे? राउंडेड, ठीक है, यानी कि इस तरह के गोलाकार मतलब हुआ करते थे राउंडेड, और आपके पैरेन्काइमेटस होते थे, ठीक है। पैरेन्काइमेटस उसमें मतलब टिश्यू जो है इस तरह के पाए जाते थे। अब बात करते हैं, कह रहा है आपका सेंट्रल सिलेंडर, क्या? सेंट्रल सिलेंडर स्टील, ठीक है, जिन्हें रंभ कहते हैं, क्या स्टील या जिन्हें हम रंभ कहते हैं, ठीक है। ये क्या होते हैं? ये आपके पिलर लाइक संरचना होती है जिसे रंभ कहते हैं। इसके अंतर अंदर क्या होता है, ठीक है, इसके अंदर ये जो संरचना होती है इसमें क्या क्या पाया जाता है, इसमें हम इसका अध्ययन करते हैं, ठीक है, स्टील में, और इसी को हम स्टील या रंभ कहते हैं। क्या कहते हैं? स्टील या रंभ कहते हैं। कह रहा है एरियल स्टीम, कैसा? जो आपका वायवीय तना होता है, वायु में जो आपका तना खड़ा रहता है, तथा राइजोम के सेंट्रल पार्ट में, किसमें? एरियल स्टीम और क्या आपका राइजोम के सेंट्रल यानी कि बीच वाले भाग में सॉलिड प्रोटोस्टील उपस्थित हुआ करती थी। यहाँ पर क्या हुआ करता था आपका? सॉलिड प्रोटोस्टील जो है आपकी उपस्थित हुआ करती थी, जो कि आपका स्टील का एक भाग है, ठीक है। कह रहा केंद्रीय भाग में जाइलम होता था और इसके बाहर चारों ओर, क्या? इसके बाहर चारों ओर आपका फ्लोएम पाया जाता था, यानी कि इसके सेंटर में क्या हुआ करता था? यहाँ पर आपका फ्लोएम हुआ करता था, ठीक है। क्या? सॉरी, जाइलम, जाइलम हुआ करता था। इसके चारों ओर क्या पाया जाता था? आपका फ्लोएम पाया जाता था, ठीक है। जाइलम में केवल ट्रैकिड्स प्रेजेंट रहते थे। जो आपका जाइलम हुआ करता था इसमें आपके केवल ट्रैकियाड्स जो है पाए जाते थे। क्या? ट्रैकियाड्स पाए जाते थे, जिनमें आपके एनुलर या स्पाइरल थिकनिंग बैंड्स होते थे। कैसे होते थे? या तो एनुलर होते थे या कैसे होते थे आपके स्पाइरल, क्या कुछ इस तरह के, ठीक है, स्पाइरल टाइप, ठीक है। और थिकनिंग बैंड्स जो है हुआ करते थे। फ्लोएम सेल्स थिन वॉल्ड होती थी, जो आपकी फ्लोएम वाली कोशिका होती थी बाहर वाली, ये कैसी होती थी? थिन वॉल यानी कि पतली दीवार होती थी इसकी, ठीक है, पतली भित्ति इसकी हुआ करती थी। अब बात करें, कह रहा है एंडोडर्मिस, क्या है आपका एंडोडर्म या एंडोडर्मिस तथा पेरिसाइक्लिक एब्सेंट होते थे। इसमें एंडोडर्मिस नहीं हुआ करता था, ठीक है, क्या हु-, नहीं हुआ करता था आपका एंडोडर्मिस या आपका पेरिसाइक्लिक जो है इनमें नहीं पाया जाता था। Rhynia की बीजाणुधानी, क्या Rhynia की बीजाणुधानी की अब हम यहाँ पर बात करेंगे, ठीक है। Rhynia की बीजाणुधानी यानी कि स्पोरेंजियम ऑफ Rhynia, स्पोरेंजियम जहां पर आपके स्पोर पाए जाते हैं उसे स्पोरेंजियम कहते हैं, ठीक है। और वहीं पर आपके बीजाणु जो है पाए जाते हैं। कह रहा है Rhynia एक क्या है आपका फॉसिल टेरिडोफाइट है, यानी कि जीवाश्म आपका टेरिडोफाइट है। अब इसका अस्तित्व तो नहीं है, केवल क्या है इसके जीवाश्म है, जिनका मेन प्लांट स्पोरोफाइट होता था। क्या होता था? स्पोरोफाइट होता था, मुख्य पौधा। कुछ एरियल ब्रांचेज के <clears throat> टिप्स पर स्पोरेंजिया पाए जाते हैं। एरियल ब्रांच यानी कि जो आपके बाएं में कुछ शाखाएं होती हैं उनके टिप्स यानी कि सबसे बाहरी सिरे पर, ठीक है, सबसे बाहरी सिरे पर क्या पाई जाती हैं? स्पोरेंजिया पाई जाती थी। एक शाखा के शीर्ष पर केवल एक ही स्पोरेंजियम उपस्थित पाई गई थी, ठीक है। जब देखा गया तो पता चला कि इसकी जो बाहर वाली एक शाखा थी इस पर केवल आपकी एक ही स्पोरेंजियम पाई गई थी। यह स्पष्ट नहीं है कि स्पोरेंजिया सभी ब्रांचेज पर पाई जाती थी, ठीक है। तो इस प्रकार की ये जो बातें हैं ये पूरी तरह से स्पष्ट नहीं है स्पोरेंजिया वाली कि स्पोरेंजिया एक ही हुआ करती थी या दो हुआ करती थी या अधिक हुआ करती थी, या तो केवल कुछ स्पेसिफिक ब्रांच पर ही थी, ठीक है। तो ये अभी बात पूरी तरह से स्पष्ट नहीं कि स्पोरेंजिया सभी ब्रांचेस पर पाई जाती थी या तो केवल कुछ स्पेसिफिक या कुछ विशेष प्रकार की शाखाओं पर ये पाई जाती थी, ये कहना थोड़ा मुश्किल है, ठीक है। तो ये आपका क्या है, टीएस, ठीक है। क्या है आपका टीएस, किसका, टीएस ऑफ Rhynia स्टेम, ठीक है। तो Rhynia का एक तना है, क्या है आपका एक Rhynia का कुछ इस तरह का आपका एक तना है जिसको काट दिया गया, ठीक है, जिसको क्या कर दिया गया, ट्रांसवर्स स्ट्रक्चर है। क्या है आपका ट्रांसवर्स स्ट्रक्चर, मतलब बीच से उसको काट दिया गया है। तो इसमें आपको क्या देखने को मिल रहा है भाई, जब उसको बीच से काटा गया तो हमने क्या देखा, ठीक है, ये कुछ इस तरह की आपकी एक संरचना है, ठीक है। मान लो ये क्या है, उसका एक तना है। अब इसमें हमने बीच में क्या देखा, इसमें ये जो आपकी संरचना है, यहाँ पर क्या है आपका जाइलम है, ठीक है, और इसी में आपका क्या है फ्लोएम भी है, जाइलम भी है, और आपका क्या है सेंटर में फ्लोएम भी है। और ये जो आपकी बाहर कुछ इस तरह की संरचनाएँ दिखाई दे रही है, इनको कहते हैं इनर कॉर्टेक्स। क्या कहते हैं, इनर कॉर्टेक्स, यानी कि ये आपका अंदरी कॉर्टेक्स है, ठीक है। ये जो संरचना आपको गोल गोल रिंग टाइप दिखाई दे रही है, इनर क्या है, इनर कॉर्टेक्स है ये। उसके बाद ये जो आपकी बाहर कुछ इस तरह की संरचना है और उनमें आपको कुछ इस तरह की ये संरचनाएँ दिखाई दे रही हैं, ये आपकी है आउटर कॉर्टेक्स, यानी कि बाहर वाला कॉर्टेक्स। उसके अंदर जो आपकी ये संरचना है ये इनर कॉर्टेक्स आपकी है, ठीक है। अब देखो ये जो आपकी बाहर वाली भित्ति है, यानी कि कुछ इस तरह की इसके अंदर जो संरचना है आपकी ये वाली, ये आपकी है एपिडर्मिस। क्या है आपकी, एपिडर्मिस है। और ये आपकी सबसे बाहर जो इस तरह की संरचना है ये आपकी क्या है, क्यूटिकल है। क्या है, क्यूटिकल है। और इसके बीच में जो आपका इस तरह का स्पेस यहाँ पर कुछ दिखाई दे रहा है, ये आपका क्या है, स्टोमेटा है। क्या है आपका, स्टोमेटा या रंध्र कहते हैं इसको, ठीक है। तो ये क्या है, टीएस ऑफ Rhynia स्टेम, यानी कि Rhynia के तने की ट्रांसवर्स काट या ट्रांसवर्स स्ट्रक्चर है ये, ठीक है। तो इसको देख लेना कि इसमें जाइलम भी है आपका, फ्लोएम भी है, इनर कॉर्टेक्स, आउटर कॉर्टेक्स, और आपका क्या है एपिडर्मिस और क्यूटिकल, और आपका क्या है एक, एक आपका स्टोमेटा है, ठीक है। <clears throat> ये कैसी थी आपकी ट्रांसवर्स जो है, ट्रांसवर्स स्ट्रक्चर था। अब कह रहा है कि स्पोरेंजिया बेलनाकार, सिलेंड्रिकल या अंडाकार होती थी। कैसी होती थी, या तो आपकी बेलनाकार हुआ करती थी या सिलेंड्रिकल या आपकी अंडाकार, ठीक है। बेलनाकार, सिलेंडर या अंडाकार, ठीक है, जो कि आपकी ओवल यानी कि अंडे के समान, कह रहा है या अंडे के समान हुआ करती थी या आपकी किस तरह से हुआ करती थी, बेलनाकार, ठीक है, कुछ इस तरह की।
ठीक, इनका बेसल पार्ट ब्रो-, ब्रॉडर हुआ करता था। कैसा? बेसल पार्ट जो हुआ करता था वो कैसा होता था? चौड़ा होता था, तथा डिस्टल पार्ट कैसा होता था? नैरो होता था, यानी कि संकरा, यानी कि पतला हुआ करता था, ठीक है। कह रहा है राइनिया मेजर की स्पोरेंजिया 12 एम एम लॉन्ग, यानी कि 12 मिलीमीटर जो है लंबी तथा 12 एम एम ब्रॉड, ठीक है, 12 मिलीमीटर लंबी और 4 मिलीमीटर क्या हुआ करती थी? चौड़ी हुआ करती थी, ठीक है। कह रहा राइनिया गुआनी वॉगनाई की स्पोरेंजिया का साइज <clears throat> कम होता था, ठीक है। जो आपका राइनिया गुआनी वगनाई है ये भी आपका क्या है, एक राइनिया की, अ, नॉन जाति है, इसका जो है आकार था स्पोरेंजिया का वो कैसा था? थोड़ा कम हुआ करता था, ठीक है। स्पोरेंजिया की जैकेट, स्पोरेंजिया की जैकेट म्यूटिलेड होती थी। कैसी होती थी? मल्टी लेयर्ड होती थी, यानी कि उसमें बहुत सारी जो है लेयर आपकी पाई जाती थी। एपिडर्मिस आउटर मोस्ट लेयर होती थी, जो आपकी बाहरी कोश, बाहरी आपकी परत होती थी वो क्या होती थी आपकी एपिडर्मिस, ठीक है, सबसे बाहरी। और यह थिक वाल्ड सेल की बनी होती थी, ठीक है। जो आपकी एपिडर्मिस बाहरी लेयर हुआ करती थी वो आपकी थिक वाल्ड सेल्स की बनी होती थी, ठीक है, यानी कि मोटी कोशिकाओं की जो है बनी होती थी। कह रहे हैं एपिडर्मिस की ओर, क्या एपिडर्मिस की ओर क्यूटिन डिपोजिशन होता था। क्या होता था आपका? क्यूटिन डिपोजिशन कहाँ होता था? एपिडर्मिस की ओर होता था। कह रहे हैं एपिडर्मिस के इनर साइड पर, किस पर? अंदर, एपिडर्मिस के अंदरी साइड पर क्या हुआ करता था? 2 से 3 लेयर्ड थिन वॉल सेल जो है आपकी होती थी, ठीक है। किसके? एपिडर्मिस के अंदर क्या हुआ करता था? 2 से 3 लेयर्ड थिन वॉल, ठीक है। वो आपकी जो वॉल हुआ करती थी वो 2 से 3 लेयर की मोटी हुआ करती थी। कह रहा है inner most layer thin walled reduce cell की बनी, राउंडेड सेल की बनी होती थी। कौन सी? जो आपकी बाहर वाली जो लेयर हुआ करती थी वो किसकी होती थी? थिन वाल्ड राउंडेड सेल की बनी होती थी, ठीक है। पतली कोशिकाओं की राउंड बनी होती थी, ठीक है, गोलाकार लगभग जो है वो बनी हुआ करती थी। नेक्स्ट के बाद कह रहा है यह टेपिटम लेयर होती थी। क्या होती थी आपकी? टेपिटम लेयर होती थी, ठीक है, जो कि आपकी ये दिखाई दे रही है ये वाली, ठीक है। क्या है? टेपिटम लेयर होती है जो न्यूट्रिटिव होती थी। कैसी होती थी? न्यूट्रिटिव होती थी, यानी कि यहाँ इसमें क्या लगा रहता था आपका? न्यूट्रिशन में ये भाग लिया करती थी। कह रहा है स्पोरेंजियम में स्पोर टेट्रेड्स पाए जाते थे। कैसे? ये जो आपको संरचना दिखाई दे रही है, यानी कि ये वाली, इस संरचना को क्या कहते हैं? टेट्रेड संरचना कहते हैं। क्या कहते हैं? टेट्रेड संरचना। तो स्पोर्स आपके कैसे हुआ करते थे? इस तरह के हुआ करते थे। कह रहा सभी स्पोर्स एक प्रकार के होते थे और आपके सभी स्पोर्स कैसे होते थे? समान होते थे। कैसे? समान। वही इस बात को याद रखना, ठीक है। सभी स्पोर्स आपके कैसे हैं? समान है और समान हुआ करते थे।
स्पोर का साइज लगभग पैंसठ मिल, पैंसठ माइक्रोमीटर तथा स्पोर के टेट्राहेड्रल अरेंजमेंट से यह स्पष्ट होता था। किससे? इनका जो टेट्राहेड्रल अरेंजमेंट है या चतुष्फलिकी इनका जो व्यवस्थीकरण है उससे स्पष्ट होता है कि इनका फॉर्मेशन, इनका फॉर्मेशन मियोसिस से हुआ था। किससे हुआ था भाई? इनका फॉर्मेशन आपका मियोसिस से हुआ था। किससे? मियोसिस से हुआ करता था, ठीक है। तथा जिन पौधों में, जिन पौधों पर ये स्पोर पाए जाते थे वह स्पोरोफाइट थे, ठीक है। स्पोरोफाइट वो पौधे होते हैं जिन पर स्पोर का फॉर्मेशन या स्पोर पाए जाते हैं, स्पोर बनते हैं, ठीक है। तो वो क्या होते हैं आपके स्पोरोफाइटिक पौधे होते हैं, ठीक है। कह रहा है स्पोरेंजियम में आपका क्या होता है? डर्मिसिन्स, क्या होता है? डर्मिसिन्स जो है आपका पाया जाता है, ठीक है। डर्मिसिन्स के लिए कोई स्ट्रक्चर जो है नहीं होता था, ठीक है। स्पोरेंजियम में, स्पोरेंजियम में आपका डिसिन्स के लिए कोई भी जो है स्ट्रक्चर आपका नहीं हुआ करता था, ठीक है। अब यहाँ पर थोड़ा सा ये आपका क्या है, इसको देखो, ये आपका L S of Rhynia sporangium, यानी कि राइनिया के स्पोरेंजियम की ये क्या है, एल एस है, ठीक है। यानी कि लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रक्चर है, क्या है, लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रक्चर, यानी कि उसको ऊपर से काट दिया गया तो हमें आधा भाग जो है दिखाई दे रहा है। इसके अंदर क्या है, ये जो आपकी सबसे बाहर की हम बात करें, सबसे बाहर वाली जो आपकी लेयर है, ये क्या आपकी क्यूटिकुलराइज्ड एपिडर्मिस, क्या है, क्यूटिकुलराइज्ड, यानी कि इसमें क्यूटिकुल भी आप, क्यूटिकल भी आपके प्रेजेंट है और क्या है ये एपिडर्मिस है। और ये आपके क्या है, ये आपके स्पोर्स हैं, ठीक है। किस शेप क्या है इनका, टेट्रेड, तो टेट्रेड शेप में आपके स्पोर्स हैं। और ये जो आपका कुछ इस तरह का दिखाई दे रहा है, ये क्या आपका मिडल लेयर, यानी कि बीच वाली भित्ति। और ये जो आपकी इस तरह की लास्ट वाली जो संरचना है इस तरह की, ठीक है, ये आपका क्या है, टेपीटम, क्या है आपका ये टेपीटम, जो कि कैसा होता है आपका न्यूट्रीड होता है, ठीक है, कैसा होता है, न्यूट्रीड होता है, ठीक। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो कह रहा है नहीं पाया जाता था, ठीक है, क्या स्ट्रक्चर जो है इनमें नहीं पाया जाता था। ऐसा माना जाता है कि संभवतः, संभवतः मतलब ऐसा हो सकता है, ऐसा माना जाता है कि स्पोरेंजियल वॉल के डिस्टिंग्विटर, डिस्टिंक्टर होने से स्पोर लिबरेट यानी कि स्वतंत्र हो जाते हैं। जब आपका स्पोरेंजियम वॉल फट जाता है, क्या हो जाता है, स्पोरेंजियम वॉल क्या होता है, ये आपका फट जाता है, क्या हो जाता है, ये आपका कुछ इस तरह से मान लो फट गया, तो इसके जो स्पोर होते हैं वो क्या हो जाते हैं आपके, क्या हो जाते हैं, डिस्टिंग, डिस्टिंटिग्रेट हो जाते हैं, यानी कि वो बिखर जाते हैं या फैल जाते हैं, ठीक है।
वो डिस्टिंग्रेट होने से यानी कि उसके दीवार के फटने से क्या हो जाते हैं, वो स्पोर लिबरेट हो जाते हैं, स्वतंत्र हो जाते हैं या फैल जाते हैं। ये मतलब क्या है, फटना, ठीक है, किसका, स्पोरेंजिया की बॉल का फटना। कह रहा है Rhynia का गैमीटोफाइट क्या है, Rhynia के गैमीटोफाइट की हम यहाँ पर बात कर लेते हैं, तो थोड़ा सा रह गया है, पढ़ लो इसको अच्छे से। Rhynia के गैमीटोफाइट, तो कह रहा है Rhynia के गैमीटोफाइट के विषय में स्पष्ट जानकारी जो है नहीं है, अभी पूरी तरह से Rhynia के गैमीट की जानकारी यहाँ पर प्राप्त नहीं हुई है। कुछ वैज्ञानिकों के विचार निम्नांकित हैं, लेकिन फिर भी कुछ वैज्ञानिकों ने जो है Rhynia के गैमीट के बारे में कुछ जानकारियां जो है दी हैं, उनको हम देख लेते हैं क्या क्या है। नंबर एक, लियोन नाम के आपके वैज्ञानिक थे जिन्होंने 1957 में, कौन, लियोन नाम के आपके वैज्ञानिक थे जिन्होंने उन्नीस सौ सत्तावन में क्या किया था कि Rhynia चेस्ट से कुछ जर्मिनेटिंग स्पोर्स एकत्रित किए, ठीक है, क्या, Rhynia चेस्ट से कुछ जर्मिनेटिंग यानी कि जमते हुए स्पोर्स, कैसे, कुछ स्पोर्स कैसे थे आपके, इन्हें लग रहा था कि ये जम रहे हैं, क्या कर रहे हैं ये आपके ग्रो कर रहे हैं, ठीक है। तो इस तरह के जो है स्पोर्स इन्होंने एकत्रित किए, इकट्ठे किए, जिनमें से कुछ स्पोर्स जर्मिनेटिंग स्ट्रक्चर युक्त पाए गए, कुछ ऐसे थे जिनका स्ट्रक्चर कैसा कैसा था, जर्मिनेट यानी कि जमने वाला, वो जमने के समान उनका संरचना पाई गई थी, जिन्हें गैमीटोफाइट कहा। इसी संरचना को क्या कहा इन्होंने, गैमीटोफाइट कह दिया, ठीक है। कुछ स्पोर आपके कैसे थे, जर्मिनेटिंग संरचना वाले थे, उन्हीं को क्या कह दिया, गैमीटोफाइट कह दिया, ठीक है। दूसरे आपके थे मार्कर, ठीक है, इन्होंने उन्नीस सौ उनसठ में क्या बताया था, दो साल बाद, ठीक है, लियोन के दो साल बाद इन्होंने बताया कि Rhynia के भूमिगत राइजोमेटस पार्ट को गैमीटोफाइट माना है। इन्होंने क्या माना है भाई, लियोन ने उन्नीस सौ सत्तावन में बता दिया था, उन्नीस सौ उनसठ में इन्होंने बताया कि जो आपका Rhynia होता है उसका जो भूमिगत तनाव, भूमिगत भाग होता है जिसे कहते हैं राइजोमेटस, क्या होता है, राइजोमेटस, उसी भाग को इन्होंने क्या माना था, गैमीटोफाइट माना था, ठीक है। थर्ड आपका क्या है, पेंट, ठीक है, इन्होंने उन्नीस सौ इकसठ में दोबारा इन्होंने दो साल बाद पुनः, ठीक है, जो दो, दो साल बाद पुनः आपके पेंट आए, इन्होंने क्या कहा, इनने कहा कि जो आपका Rhynia मेजर होता है स्पोरोफाइट है, कैसा है, स्पोरोफाइट है, मतलब इसमें स्पोर का फॉर्मेशन होता है, बिल्कुल सही बात है। और कह रहा है जो आपका Rhynia ग्वानी वैगनाई बैगानी है, इसका इसका वो क्या है, गैमीटोफाइट है, ठीक है। तो यानी कि जो मेजर आपका स्पोरोफाइट है और जो आपका Rhynia गुआनी वगानी है, इसका ये क्या है, उसका गैमीटोफाइट है, ठीक है, क्या है इसका, गैमीटोफाइट है। तो इन्होंने ये बताया था, ठीक है। तो ये तो था आपका Rhynia के बारे में। उम्मीद करते हैं समझ में आया होगा Rhynia के वृद्धि तथा जनन भागों का आंतरिक व बाह्य संरचना और क्या था, Rhynia के जीवन चक्र को आपको क्या करना था, विस्तार से लिखना था, ठीक है, उसका वर्णन करना था। उम्मीद करते हैं समझ में आया होगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, बने रहिए हमारे साथ। Thanks for watching and share the video.